आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ तो हमको क्या पहले फाइंड करना है कि फिर से वही है अगर हम पहला और नमबर क्या लेते हैं अन लेते हैं तो दूसरा क्या लेना पड़ेगा तो इसको नोट कर लेते हैं 3 consecutive odd numbers are n, n plus 2, n plus 4 तो हमें क्या कि let the 3 consecutive odd numbers are n, n plus 2, n plus 4 n plus 2, n plus 4 यह समाझ में आ गया होगा क्योंकि इसके बीचे एक even number पड़ेगा तो हमको उसको नहीं लेना है तो n के बाद n plus 1 even होगा फिर उसके बाद n plus 2 odd होगा इसलिए हमने 2, 2 का ही हमने gap लिया हुआ है अब क्या बोला question में उसने कहा कि 3 का sum कितना है 20 है 20 more than the first of this number तो मतलब क्या हुआ कि n, n plus 2, plus n plus 4 अगर 3 को add कर दें तो यह 20 जादा है किस से first of this number में 20 plus n add करेंगे तो यह जाएगा 3n plus 6 equal to n plus 20 n को इधर ले आएएगे तो यह जाएगा 2n और 6 को इधर ले जाएगे तो इजाएगा 14 तो n equal to कितना गया है 7 तो 3 हमारे कौन से odd number हो गया यह 3 हो गया 7, 9 and 11 तो यह हो गया हमारे 3 कांस की to odd number so what is the middle number? तो middle number क्या हुआ? 9 तो option B correct है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तास मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स आच चार्सो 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 पर